नमस्कार दोस्तों दोस्तों आइए आज हम देख लेते हैं बहुत ही इम्पोर्टेंट डेट्स या तारीख जो एग्ज़ाम में सबसे ज़्यादा पूछी जाती है। दोस्तों, अगर आपने इतनी डेट्स याद कर ली या इतनी तारीख को याद कर लिया तो उम्मीद करता हूँ किसी भी किसी भी एग्ज़ाम में दो से तीन क्वेश्चन अवश्य मिल जाएंगे और इससे ज़्यादा आपको डेट पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखिएगा और ये 50 डेट्स हमने इम्पोर्टेंट चुनी है जो हर एग्ज़ाम में पूछी जाती है। तो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं। पहला दोस्तों, पहला, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 को। दोस्तों, दूसरा है, भारत देश कब आज़ाद हुआ? तो दोस्तों 15 अगस्त 1947 को। तीसरा है, भारतीय संविधान किस दिन से पूर्णतः लागू हुआ? दोस्तों, पूर्णतः लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 को, लेकिन जो हमारा संविधान था वो पूरी तरीके से 29 नवंबर 1949 को बन के तैयार हो गया था। दोस्तों, फिर है राष्ट्रीय ध्वज को, यानी कि राष्ट्रीय तिरंगा, जो हमारा तिरंगा है, राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा ने कब स्वीकार किया? तो दोस्तों 22 जुलाई 22 जुलाई 1947 को संविधान सभा ने भारतीय ध्वज को स्वीकार किया। नेक्स्ट है, संविधान सभा ने संविधान सभा ने राष्ट्रीय गान को राष्ट्रीय गान को कब स्वीकार किया? 24 जनवरी 1950 को। भारत में प्रथम योजना आयोग का गठन, भारत में प्रथम योजना आयोग का गठन 15 मार्च 1950 को हुआ था, जो इस समय योजना आयोग का का नाम बदलकर नीति आयोग कर दिया गया है। दोस्तों, नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विकास परिषद का विकास परिषद की स्थापना कब हुई थी? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन, 1952 को। फिर दोस्तों नेक्स्ट है सूचना का अधिकार, इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा, कई बार क्वेश्चन बना है यहाँ पे। सूचना का अधिकार, ये थोड़ा यहाँ पे मिस्टेक हो गया है। सूचना का अधिकार कब लागू हुआ? क्लियर। तो सूचना का अधिकार R T I, R T I मतलब राइट्स टू इंफॉर्मेशन। दोस्तों, ये संसद द्वारा किसी भी व्यक्ति को अपने सरकारी कामकाज के बारे में जानने का अधिकार मिला। ये कब मिला? 12 अक्टूबर 2005 को। दोस्तों, 15 जून 2005 को आदेश हुआ और 22 जून 2005 को सहमत बनी और 12 अक्टूबर 2005 से ये प्रारंभ हो गया। नेक्स्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? बहुत फेमस डेट है दोस्तों, 13 अप्रैल 1919 को। भारत में पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? एक अप्रैल एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन। अमेरिका ने अमेरिका ने जापान के अमेरिका ने अमेरिका ने जापान के हिरोशिमा तथा नागासाकी पर पर परमाणु बम से हमला किया। दोस्तों कब किया? 6 अगस्त को। 6 अगस्त को हिरोशिमा पर फैटमैन फैटमैन हिरोशिमा पर दागा तथा 9 अगस्त 1945 को लिटिल बॉय नागासाकी पर दागा। लिटिल बॉय जो नागासाकी पर बम गिराया था उसका नाम था लिटिल बॉय। क्लियर दोस्तों, अब आइए देख लेते हैं नेक्स्ट इसके बाद। दोस्तों नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, भारत में भारत में बरस भर झंडा फहराने का अधिकार कब मिला? बरस भर मतलब बारह महीने आप झंडा फहराते रहिए, ऐसे ही पहले व्यवस्था नहीं थी। तेईस जनवरी तेईस जनवरी 2004 को। अब आप पूरी बरस अपने छत पर या कहीं पर भी झंडा लगा सकते हैं। भगत सिंह को फांसी कब दी गई? 23 मार्च 1931 को। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हत्या कब हुई? तीस, 30 जनवरी 1948 को नाथूराम गॉडसे ने गोली मार दी थी। भारत में पहली बार आपातकाल की घोषणा कब हुई? भारत में पहली बार आपातकाल की घोषणा कब हुई? दोस्तों भारत में अभी तक तीन बार आपातकाल लगाया जा चुका है, जिसमें पहला आपातकाल 26 अक्टूबर 1962 को लगा था, दूसरा 3 दिसंबर 1971 को लगा था और तीसरा 25 जून 1978 को। जो 1978 को लगा था वो आंतरिक अशांति के कारण लगा था, आंतरिक अशांति के कारण। क्लियर। नेक्स्ट देख लेते हैं, भारत में पहली रेल भारत में पहली रेल कब चलाई गई थी? 16 अप्रैल 1853 को। फिर नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में पहली बार कब संशोधन हुआ? तो दोस्तों ये पहली बार संशोधन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। 10 मई को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इसे अपील किया था, जो 18 जून उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन, अट्ठारह जून 1951 को पास कर दिया गया था या संशोधन करके दे दिया गया था। तो दोस्तों संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कब हुई? दोस्तों इनका जन्म 14 अप्रैल 1891 में, 1891 में जन्म तथा इनकी मृत्यु 6 दिसंबर 1956 में हुई।
नेक्स्ट है, प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चला? तो दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध 28 जुलाई, 28 जुलाई 1940, 1914 से 11 नवंबर 1918 तक चला। क्लियर दोस्तों। फिर द्वितीय विश्व युद्ध भी इसी में बता देते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध क्या हुआ? 1 सितंबर 1939 से 2 सितंबर 1945 तक चला। भोपाल गैस त्रासदी, भोपाल गैस त्रासदी या भोपाल गैस कांड जो हुआ था वो दोस्तों 3 दिसंबर 1984, 3 दिसंबर 1984 को हुआ था, जिसमें मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हो गया था, जिसे मिक भी कहते हैं, जिसमें 15,000 के से ज़्यादा लोग मारे गए थे। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? 9 अगस्त 1942 को, 1942 को। मुस्लिम लीग की स्थापना, दोस्तों मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई? मुस्लिम लीग की स्थापना 30 दिसंबर 1906 को ढाका बांग्लादेश में की गई। नेक्स्ट दोस्तों आगे देखते हैं, नेक्स्ट आगे देख लेते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सती प्रथा कब प्रतिबंधित की गई? भारत में सती प्रथा अठारह में प्रतिबंधित की गई तथा दहेज प्रथा 1961 में प्रतिबंध की गई। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति कब से प्रारंभ हुई? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति 10 मई अठारह सौ सत्तावन में बैरकपुर छावनी से मंगल पांडे ने पहली गोली चलाई। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885, 1885 को। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई? 1 अप्रैल 1935 को। Vasco da Gama, Vasco da Gama Bharat कब पहुंचा, जिसने भारत की खोज की थी? वास्को डी गामा भारत 20 मई, 20 मई 1400 यानी कि 1498 को कालीकट पर पहली बार पहुंचा। नेक्स्ट, नेक्स्ट देख लेते हैं, अमेरिका स्वतंत्रता, अमेरिका स्वतंत्रता की घोषणा कब की गई? 4 जुलाई, 4 जुलाई 1492 को की गई। कोलंबस ने अमेरिका की खोज कब की? अमेरिका की खोज कोलंबस ने 1492 को की। अब दोस्तों नेक्स्ट देख लेते हैं, सेबी की स्थापना कब की गई? सेबी जो शेयर मार्केट को कंट्रोल करता है, सेबी का फुल फॉर्म होता है securities and exchange, exchange board of India. Clear, यहाँ पर लिखा हुआ है बोर्ड ऑफ इंडिया। इसकी स्थापना 15 अप्रैल 1992 को की गई। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब की गई? 24 अक्टूबर 1945 को की गई। 24 अक्टूबर 1945 को की गई।
भारत में जीएसटी, भारत में जीएसटी कब से लागू कर दिया गया? तो भारत में जीएसटी, जीएसटी का full form goods and service tax 1 जुलाई 2017 से लागू कर दिया गया। भारत में वैट व्यवस्था, वैट मतलब होता है value added tax, value added tax, Bharat में वैट व्यवस्था कब से लागू कर दी गई? 1 अप्रैल 2005 से। भारत के, भारत के 500 रुपए और 1000 रुपए के नोट के विमुद्रीकरण, यहाँ आप देखिए विमुद्रीकरण जिसको नोटबंदी कहा गया, विमुद्रीकरण या नोटबंदी की घोषणा कब की गई? तो नोटबंदी की घोषणा, नोटबंदी की घोषणा 8 नवंबर 2016 को भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने की। असहयोग आंदोलन कब शुरू किया गया? अशोक असहयोग आंदोलन उन्नीस, एक अगस्त 1920, 1920 को किया गया। साइमन कमीशन भारत कब आया? 3 फरवरी 1928 को। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब की गई? 31 दिसंबर 1600, 31 दिसंबर 1600 ईस्वी को। भारत सरकार ने, भारत सरकार ने भारत के राष्ट्रीय चिन्ह को कब स्वीकार किया? राष्ट्रीय चिन्ह जो अशोक स्तंभ, राष्ट्रीय चिन्ह को कब स्वीकार किया? 26 जनवरी 1950 को। भारत, भारतीय, सॉरी, राष्ट्रीय गीत, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रूप में किस तिथि को स्वीकार किया गया? क्लियर, 26 जनवरी 1950 को। राष्ट्रीय पंचांग के रूप में शक संवत को किस तिथि से अपनाया गया? यानी कि भारतीय कैलेंडर को कब अपनाया गया? कैलेंडर, ग्रेगोरियन कैलेंडर को, भारतीय कैलेंडर, कैलेंडर को, भारतीय राष्ट्रीय कैलेंडर को 22 मार्च 1957 को अपनाया गया। भारत में पंचायती राज प्रणाली का शुभारंभ कब से हुआ? पंचायती राज प्रणाली का 2 अक्टूबर 1959 को नागौर राजस्थान से शुरू हुआ। निर्वाचन आयोग का गठन कब किया गया? 25 जनवरी 1950 को किया गया। भारत में कागजी मुद्रा कब से प्रारंभ की गई? तो कागजी मुद्रा 1862 से की गई, 1862 से की गई, लेकिन 1861 में जो कागजी मुद्रा का एक्ट लागू हुआ तो लागू कब हुई? 1862 से, अठारह सौ बासठ से। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब की गई? WTO, world trade organisation, 1 जनवरी उन्नीस सौ नाइनटीन फिफ्टी नाइन, उन्नीस सौ पंचानवे, क्लियर, नाइनटीन नाइन्टी फाइव, 1995 को। भारत में टेलीविजन या दूरदर्शन की, दूरदर्शन की शुरुआत कब की गई? 15 सितंबर, 15 सितंबर 1959 को।
1959 को। नेक्स्ट एक और देख लेते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट, मनुष्य ने पहली बार कब चांद पर कदम रखा? मनुष्य ने पहली बार चांद पर 20 जुलाई 1969 को रखा। आइंस्टीन, अल्बर्ट आइंस्टीन, अल्बर्ट आर्मस्ट्रांग, आर्मस्ट्रांग नाम था पहली बार। अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाने वाला, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाने वाला नोबेल पुरस्कार किस वर्ष से प्रारंभ किया गया? तो जो हमारा अलाउ हो गया था वो 1901 से हो गया था, लेकिन अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में 1969 से देना प्रारंभ किया गया। नेक्स्ट है इंडियन आर्मी, इंडियन आर्मी की स्थापना कब की गई? तो इंडियन आर्मी की 1 अप्रैल 1895 को की गई। भारतीय वायुसेना की स्थापना, भारतीय वायुसेना की स्थापना कब की गई? 8 अक्टूबर 1932 को की गई। सीबीआई, सीबीआई नाम कब दिया गया? जो हमारा सीबीआई है, central bureau of, central bureau of investigation CBI, जो सीबीआई का गठन है वो हमारा 1941 में हो चुका था, 1941 में, 1941 में as the special, special police establishment ये इसका नाम था। लेकिन सीबीआई को जो नाम मिला, सीबीआई नाम मिला, वो एक अप्रैल, एक अप्रैल 1963 को मिला। यह भारत सरकार की, यह भारत सरकार की खुफिया एजेंसी है, खुफिया एजेंसी है, मुख्य खुफिया एजेंसी है भारत सरकार की, यह मुख्य खुफिया एजेंसी है। तो दोस्तों अगर आपने इतनी डेट्स को दोहरा लिया और 2 से 3 बार अगर आपने ये वीडियो देख लिया तो दोस्तों ये मैं उम्मीद करता हूं कि आपको सारी डेट्स जरूर याद हो जाएगी। एक नहीं दो बार वीडियो देखिए दोस्तों, जिससे ये डेट्स बहुत ज़्यादा पूछी जाती है और ये इम्पोर्टेंस डेट है, ये हर बार आई हुई है किसी ना किसी एग्जाम में। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आया होगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने मित्रों में शेयर करिए और दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक देखिए जिससे आपकी सारी डेट्स क्लियर हो जाए। मैं दोस्तों यही चाहता था कि एक ऐसा वीडियो बना दूं जिसमें जितनी भी डेट जो याद करने वाली हों वो एक जगह हों। तो दोस्तों लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। धन्यवाद दोस्तों।